हेलो गाइज, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे मेरा नाम है नीरत सैनी और मैं रहता हूँ लंडन यूके में आज की वीडियो में आप लोगों के साथ मैं शेर करूँगा कि जो हमारी एक्सपेक्टेशन होती है यूके आने से पहले और जो रियालिटी होती है यहाने के बाद कि उसके बीच में क्या डिफरेंस है तो थोड़ा सा डिफरेंस तो होता ही है वो मैं आप लोगों के साथ मेरा परसनल एक्सपेरियंस शेर करूँगा मुझे यहाँ पे आई हुए साथ महीने हो चुके हैं अभी अभी अगस्ट 2022 चल रहा है तो मुझे साथ मेने हो चुके हैं तो मैं मेरा एक्सपेरियंस शेर करूँगा कि जो मैं पहले सोचता था कि मेरी लाइफ वहाँ पे जाके वैसी होगी वैसी होगी और रियल में यहाँ पे आके क्या होता है सबसे पहला पॉइंट पहला है कि वहाँ पे जाके मुझे यूके जाके अच्छी जोब मिल जाएगी मैं ऐचली---- इनडिया में एक अच्छी कंपनी में एक इंजीनियर के तरु पे काम करता था तो मेरा एक्सपेक्टेशन यह था कि मुझे UK जाके भी एक अच्छी कंपनी में एक इंजीनियर की जोब मिल जाए तो वो मेरी expectation 20-22 दिन में पूरी हो चुकी थी तो मुझे अच्छी जोब मिल गई अच्छी कंपनी में अच्छी जोब मिलने का मतलब यह नहीं है कि आपको सिर्फ अच्छी सैलरी मिल रही है हाँ मेरको अच्छी सैलरी मिल रही थी as compared to India बट वहाँ पर जो कल्चर होता है ना कंपनी का वो मुझे अच्छा नहीं लगा था जैसे ही मैं जोइन किया वो मैं बहुत isolated फील करता था उस कंपनी में मतलब की लोग welcoming nature के नहीं थे तो इस type की मुझे feeling होती थी कि यार यह मैं कहां फस गया तो यह थोड़ा सा picture है ना जो यह आप लोग अगर आप इंडिया में किसी भी कंपनी से दूसरी कंपनी में जाते हो एक सीटी से दूसरी सीटी में shift होते हो तो आप लोग को शायद वो इंडिया में फील ना हो बट यहां पर आके न यह चीज तो आप लोगों को भी यह चीज फील होने वाली है कि आप लोग इंडिया से किसी कंपनी में कहीं पर जोब करते थे आप लोग डिरेक्ट ली यहां पर आते हो अगर उस कंपनी में हमारे इंडियन लोग नहीं है तो थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम तो होगी क्योंकि महावल यहां पर उस चीज में बहुत फील हुआ था कि यार मैं कहां आ गया ये मैं ऐसा तो नहीं सोचा था धार में वीडियोज बगारा में देखता था कि यह बहुत अच्छी जोग होती है बहुत अच्छे लोग होते हैं concerned कि अच्छे लोग होते हैं बट वो मिझे फील हुआ था कि यार मेरी expectation कुछ और रियल में कुछ हो रहा है ठीक है और दूसरा point है कि हमें लगता है जब हम इंडिया में होते हैं कि यार वहां पर जाके तो easy life हो जाएगी और luxurious life हो जाएगी तो शुरू शुरू में ऐसा नहीं हो हम आते हैं या तो इनम इंडिया से book करके आते हैं या फिर हमें आके यहां पर ढूमना पड़ता है तो वो सबसे पहले problem यही होती है हमें बिल्कुल struggle होता है यहां पर घर मिलना बहुत easy नहीं है बहुत difficult होता है बहुत जाता है कभी-कभी तो यहार मिलता भी नहीं है बंद चीजे होती है और यहां पर आके आपको अपना खाना आपकी पसंद की चीजे मिलना जो भी आपकी मतलब खाने पीने की चीजे है वो सब मिलना यह सब चीजे होती है ना जो इंसान को कही ना कहीं stress में डालती है starting starting में जो हमें इंडिया में लगता बैठके कि यार वहां जा नहीं है यहां पे सीखना पड़ेगा मैं पहले आके और नेक्स्ट पॉइंट है हम जैसे कि इंडिया पे जब होते हैं कोई वीडियो देखते हैं या किसी रिष्टेदार का है रेलेटिव का सुनते हैं कि यार उसने तो इतना बड़ा घर ले लिया वहां पे पुरी लक्जु प्लब भीड़े जिखाय संवति हैं कि यार बड़े बड़े लोगों कि यू के में गर ठोटे होते हैं हमारे इंडिया में जाना बड़े होते हैं इससद मुझे काहिता हज फील में यहां पर एक तो इतने छोटे और हमें आनो सेरों पर रूपते लिया में श changing the legal और एक expectation हमारी यह होती है कि यार वहाँ जाएंगे UK जाएंगे तो easy life हो जाएगी कि यार इंडिया में तो भाग दोड़ है ये है जोब है काम है ये है तो हम वो compare करते हैं कि वहाँ जाएंगे हमारी life बहुत easy हो जाएगी बट real में ऐसा नहीं होता है वो जो hard work होता है struggle होता है वो सब जगा सेम ही रहने वाला होता है वो चाए आप UK हो चाए इंडिया हो चाए Canada हो औस्ट्रेलिया हो आप US में हो तो वो सेम जगा सब जगा रहने वाला है वो hard life सब जगा रहती है आपको grocery की shopping भी करनी पड़ेगी इवन यहाँ पे तो आपको आप made भी नहीं रख सकते खाना बनाने के लिए अपने कपड़े दोने के लिए आपको सब कुछ खुदी करना पड़ेगा अपने बरतन भी खुदी करने पड़ेंगे तो यह सब चीज़ें है और घर की subscribe भी खुदी करनी पड़ेगी तो वो hard life है जो वो तो रहने ही वाली है उसमें कोई change नहीं आता वो expectation high मत करना इंग चीज़ों को लेके क्योंकि expectation जब high हो जाती है और वो meet नहीं होती तो बाद में ना दुख होता है और बंदा demotivate feel करता है तो यह सब चीज़ें आप मत करना आप लोग को मैं reality बताई रहा हूं यहां की और एक और point है आप लोग आ रहे हो English speaking country में बेशक है आप लोगों को बहुत सारी अच्छी English आती है मुझे भी ऐसे लगता था कि मुझे अच्छी English आती है मैं English समझ सकता हूं सब कुछ होता है बट जैसी मैं यहां आया मैंने देखा यार यह जो Britishers है यहां पे जो native लोग हैं यह जो लोग आपस में बात करते हैं तो इनका जो बोलने का तरीका है एक्सेंट है यार वो समझी नहीं आता मेरे को दो दीन महीने बहुत ज़णा दिक्कत हुई इनको understand करने में खासकर meetings में यह लोग आपस में meeting में बात करते थे यह planning करते थे यह कुछ भी बात करते थे मेरे उपर से जाती थी सारी बात हैं बट ऐसा नहीं है कि मेरे को समझ नहीं आती अभी है अब मुझे धिर धिरेन की समझ आती है अब मैं इनसे अच्छे से बात भी करता हूं बट स्टार्टिंग में बहुत जहां दिक्कत होती है तो यह जो होता है ना यह सब के साथ हो सकता है हमें आदत होती है कि हम American English को ज़ रहेगी तो आप लोगों को इसकी भी प्रॉब्लम नहीं होगी बट हां रियल में स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होती है इंगलीज को लेके भी नेक्स्ट पॉइंट है हमें वीडियो में हमारे बताते हैं कि यहार यहां पितनी जाना साफस्वाई है कोई कूडा कच्रा बाइघा है यहां यहां पर करता थे न है halten तो एख आंड़ास नहीं थी हरां बहुत जादा टाफिसका अब ऑधाप यहां लोग तुपते वी आ होती रहती है तो इसलिए इतना ज़्यादा नहीं होता है बट यहां पर भी ऐसा है कि गंदा तो है यहां पर भी तो यह सब बाते मैंने आपको बताई कि यहां पर एक्सपेक्टेशन और रियालिटी में क्या क्या फरक है तो अगर आप लोग भी यहां पर आते हो या प्लान कर रहे हो आने का और आपकी भी कुछ एक्सपेक्टेशन बहुत हाई है तो ट्राई करना उनको इतना ज़्यादा हाई मत रखना हाँ थोड़े टाइम के बाद आप लोग डिमोटिवेट मत हो जाना स्टार्टिंग के तीन-चार महीने पाच महीने लगते हैं थोड़ा सैटप होने में आप लोग एक कंट्री छोड़के दूसरी कंट्री में आ रहे हो आप लोग नया सैटप कर रहे हो एक स्क्रैच से स्टार्ट कर रहे हो तो यह सब चीजे हो या कोई आपके पास कोई कोश्चन हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाए आपना ध्यान रखना